नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका banker sathi चैनल में। साथियों, jaiib exam के लिए हमारी वीडियो लेक्चर सीरीज चल रही है। JAIIB से रिलेटेड यूनिट वाइज वीडियोस आपको banker sathi चैनल पर मिल जाएंगे। सारे वीडियोस आप देख सकते हैं और वीडियोस अगर आपको पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको टाइमली मिलती रहे। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे JAIIB के पेपर 3 की यूनिट 13, जिसका नाम है Deferred Payment Guarantee। साथियों, Deferred Payment Guarantee के बारे में जानेंगे कि Deferred Payment Guarantee क्या होती है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, इसमें कौन-कौन सी पार्टीज़ इन्वॉल्व होती हैं और इसका मैकेनिज्म क्या है। तो इसको शुरू करने से पहले एक मैं, अ, एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग और एग्जाम्पल के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे, वो थोड़ा आसान हो जाएगा। मान लीजिए कोई मिस्टर ए हैं जो एक बिजनेसमैन है, प्रोडक्शन करते हैं, उन्हें एक मशीन की ज़रूरत है और वो मशीन बनाते हैं मिस्टर बी। अब मिस्टर बी मशीन बनाते हैं और 1 करोड़ रुपए की बेचते हैं। अब मिस्टर ए हैं, उनके पास, उन्हें मशीन तो ख़रीदनी है लेकिन उनके पास 1 करोड़ रुपए नहीं है। अब ए के पास क्या ऑप्शन है? या तो वो अपने फंड लगाएं, अपने फंड तो है नहीं उनके पास, मान लीजिए 10 लाख रुपए हैं इस समय देने को, तो बाकी पेमेंट कहाँ से लाएं? या तो वो बैंक के पास अप्रोच करें और बैंक से टर्म लोन लें, क्योंकि मशीन के लिए कैपिटल जो गुड्स होती हैं उनके लिए टर्म लोन मिलता है, तो टर्म लोन के लिए अप्लाई करें। या फिर एक और ऑप्शन है उनके पास कि वो एक Deferred Payment Guarantee bank से इशू करा लें। किसके फेवर में? जो सेलर हैं मिस्टर बी, जो मशीन बेच रहे हैं, उनके फेवर में एक Deferred Payment Guarantee issue करा लें। अब अगर बैंक जो है, बैंक को वो अप्रोच करते हैं और bank Deferred Payment Guarantee issue कर देता है, तो फिर उस केस में क्या होगा, जो 10 लाख मान लीजिए उनके पास जो है वो उतना तो वो एडवांस पेमेंट कर देंगे मिस्टर बी को, बाकी मिस्टर बी से कह देंगे कि ठीक है मैं 10 लाख रुपए आपको एडवांस दे रहा हूँ, बाकी जो 90 लाख हैं प्लस इंटरेस्ट, क्योंकि जब बाद में पेमेंट होगा तो बी जो है वो इंटरेस्ट भी चार्ज करेंगे, बाकी मैं आपको 6-6 महीने पे किश्तों में 5 साल के अंदर दूंगा। और अगर इस कंडीशन पे मिस्टर बी तैयार हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें भी तो अपनी मशीन बेचनी है और फिर उन्हें इंटरेस्ट भी मिल ही रहा है, तो अगर वो इस कंडीशन पे तैयार हो जाते हैं तो फिर उनमें एग्रीमेंट हो जाता है और Deferred Payment Guarantee जो है वो जारी कर दी जाती है बी के फेवर में। अब इधर मिस्टर ए को मशीन मिल जाती है, 10 लाख रुपए ही उन्हें देने हैं। मिस्टर बी को भी, आ, विन विन सिचुएशन है, क्योंकि मिस्टर बी की मशीन एक तो बिक गई 1 करोड़ की और प्लस उन्हें इंटरेस्ट जो है वो भी मिल जाएगा, पैसे डूबने का डर नहीं है क्योंकि बैंक ने guarantee ली हुई है, बैंक ने Deferred Payment Guarantee issue की है। अगर मिस्टर ए टाइम पे पेमेंट नहीं करेंगे तो उसकी लायबिलिटी जो है, किश्त जो देनी है वो बैंक दे पे करेगा ड्यू डेट पे। अब नॉर्मली इसमें 3 पार्टीज इन्वॉल्व हैं, लेकिन कई बार चौथी पार्टी भी इन्वॉल्व हो सकती है। चौथी पार्टी कौन हो सकता है? जो सेलर का बैंक है।
अब इसमें हमने जैसे देखा कि एक कंडीशन तो ये थी कि जो सेलर हैं वो किस्तों पे पैसा लेने को तैयार हो गए कि ठीक है पाँच साल तक मुझे किस्तों पे पैसा मिलते मिलता रहेगा। दूसरी ये कंडीशन ये भी हो सकती है कि जब बैंक guarantee सेलर के पास आ गई और उन्होंने जो बिल रेज कर दिए, बिल ऑफ एक्सचेंज उसमें बनाए जाएंगे और अलग अलग डेट के ड्यू डेट के पाँच साल तक की जो भी ड्यू डेट है उसमें उस डेट के बनाए जाएंगे और वो एक्सेप्ट करे जाएंगे सेलर बायर के द्वारा, प्लस जो बायर का बैंक है तो वो भी एक्सेप्ट कर लिए जाते हैं। तो ये बिल जो है, एक्सेप्टेड बिल जो है, उन्हें लेके अगर बायर जो सेलर हैं मिस्टर बी जो सामान बेच रहे हैं, मशीन बेच रहे हैं, वो अपने बैंक के पास भी जा सकते हैं और बैंक से कहते हैं कि ये मेरे बिल हैं, ये मैंने मशीन बेची है और मुझे इसका पैसा आना है, लेकिन ये पैसा पाँच साल तक में आएगा, लेकिन मुझे पैसे की अभी ज़रूरत है, तो आप इन बिल ऑफ एक्सचेंज को, आप इनको बिल को रख लीजिए, निगोशिएट कर लीजिए या डिस्काउंट कर लीजिए, इनको आप रख लीजिए और मुझे सारी पेमेंट अभी दे दीजिए, अपना जो चार्जेस हैं वो काट के बाकी पेमेंट मुझे दे दीजिए, मुझे कहीं और पैसा वो लगाना है। तो उस केस में एक और बैंक इन्वॉल्व हो जाता है जो कि सेलर का बैंक है। तो इसमें चार पार्टीज़ हो सकती हैं, जो बायर है, एक बायर, बायर का बैंक, एक सेलर, एक सेलर का बैंक। तो इस केस में क्या हुआ, जो सेकंड सिनेरियो हमने देखा उसमें जो सेलर है उसको तुरंत पैसे मिल गए क्योंकि उनने जो बिल ऑफ एक्सचेंज थे वो अपने बैंक को दिए और वहाँ से उसको पैसे मिल गए। जो बायर है उसने केवल एडवांस पेमेंट किया है, बाकी पेमेंट वो ड्यू डेट पे करेगा, जो छः छः महीने की उसकी किस्तें बनी हैं उन पे करेगा। और अगर वो डिफ़ॉल्ट करता है तो लाइबिलिटी जो है वो इशूइंग बैंक या जो बायर है उसके बैंक की लाइबिलिटी आ जाएगी, उसको वो ड्यू डेट पे पेमेंट करना होगा। और जब वो बिल जो है सेलर के बैंक के पास पहुंच गए तो ये जो किस्तों का पेमेंट जो होगा वो भी जो सेलर के बैंक है उसके उसको होगा। तो साथियों इस तरह से ये साइकिल कंप्लीट होती है, इस तरह से ये काम होता है। अब देखते हैं इसको डिटेल में। A third part deferred payment guarantee क्या होती है? A third party mostly banks and financial institutions guarantee the payment of the instalment. This guarantee ensures timely payment of the instalment to the seller exporter, failing which the guarantee can be invoked and payment received. तो थर्ड पार्टी जो है वो guarantee ले लेती है, मोस्टली जो banks हैं या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है वो guarantee ले लेते हैं और इंश्योर करते हैं कि जो किस्तों का जो पेमेंट होगा, जो डेफर्ड जो पेमेंट्स हैं वो टाइमली की जाएंगी, इंस्टॉलमेंट का पेमेंट टाइमली होगा। अगर वो नहीं होता है तो guarantee इन्वोक हो जाएगी और जो बैंक है उसको पेमेंट करना होगा। Deferred Payment Guarantee अनकंडीशनल है, irrevocable guarantee होती है, कोई इसमें ऐसा नहीं if and but कुछ नहीं है, बैंक को पेमेंट करना ही है अगर वो ड्यू डेट पे एक बार जब वो बिल ऑफ एक्सचेंज जो है वो एक्सेप्ट कर लिए गए सेलर, बायर के द्वारा और बायर के बैंक के द्वारा, तो ये अनकंडीशनल और irrevocable guarantee हो जाती है, ये बैंक को देना ही है। और बैंक के लिए ये कंटिंजेंट लाइबिलिटी होती है जो कभी भी मैच्योर हो सकती है। डायरेक्ट जो है लाइबिलिटी के तौर पे नहीं है, उन्होंने फंड्स अभी गए नहीं है। जैसे बाकी जो लोन होते हैं टर्म लोन में के केस में जो तुरंत डिसबर्समेंट हो जाता है तो फंड्स ट्रांसफ़र हो जाते हैं, तो उस तरह की लाइबिलिटी नहीं है, लेकिन कंटिंजेंट लाइबिलिटी है। इसके लिए बैंक को प्रोविज़न करके रखना होता है, कभी भी ये सामने आ सकती है। अब मेथड ऑफ पेमेंट नॉर्मली क्या होता है? In a contract for import of goods on deferred payment terms, the import is required to make payment in instalment over a period of time which may range from one to seven year. Normally एक से लेके सात साल तक के लिए ये, अ, जो इंस्टॉलमेंट बनती हैं वो उतने टाइम के लिए पेमेंट डेफर किया जाता है। In a normal deferred payment contract the payment is usually done on the following terms. इस तरह से पेमेंट नॉर्मली किया जाता है। दस से पंद्रह परसेंट एडवांस दिया जाता है, बाकी दस से पंद्रह परसेंट जो है वो receipt of document under letter of credit, जो बाकी दस से पंद्रह परसेंट जो है जो उसके जो बिल एक बार एक्सेप्ट हो जाएगा उसके बाद पेमेंट किया जाता है। The balance amount is paid in instalment spread over, over a period of one to seven years. तो बाकी जो इंस्टॉलमेंट है वो एक से लेके सात साल तक का जो इंस्टॉलमेंट उसमें बनाई है उसके हिसाब से किया जाएगा। उसमें पेमेंट प्लस इंटरेस्ट दोनों चीज़ें हैं वो आएंगी। In a deferred payment guarantee which as stated earlier issued by bank and financial institution, what is guaranteed is timely payment of installment and interest if provided. This is done by issuing a deferred payment guarantee in which the following terms are mandatory. तो Deferred Payment Guarantee के केस में timely payment जो है इंस्टॉलमेंट का वो गारंटीड होता है और कुछ चीज़ें हैं जो उसमें टर्म्स जो हैं वो मेंशन करने मैंडेटरी होते हैं। ये कौन-कौन से टर्म्स होते हैं? The supply of goods by seller to the buyer and the selling agreeing to postpone the payment of the price, this being the consideration of the guarantee. तो सप्लाई गुड्स की होनी चाहिए सेलर के द्वारा बायर को सप्लाई हो जानी चाहिए और बायर और सेलर जो है वो एग्री कर जाने चाहिए म्यूचुअली कि जो पेमेंट है वो डेफर की जा रही है, इतने समय के लिए पोस्टपोन की जा रही हैं और इनका पेमेंट जो है वो किस्तों पे इतनी इतनी डेट पे होगा। तो ये चीज़ उसमें मेंशन होनी चाहिए, उनके एग्रीमेंट होना चाहिए। The payment schedule of both the instalment and interest, जो पेमेंट शेड्यूल है वो मेंशन होना चाहिए, कितने इंस्टॉलमेंट कितने कब कब होनी है, मंथली बेसिस पे होंगी, ईयरली होंगी या हाफ ईयरली होंगी, वो मेंशन होना चाहिए। और इंटरेस्ट भी का भी पेमेंट जो है कैसे होगा, इंस्टॉलमेंट प्लस इंटरेस्ट दोनों चीज़ें शेड्यूल जो है उनका वो मेंशन होना चाहिए। The unconditional and irrevocable assurance of the bank that is that it would make payment on invocation of guarantee. और इशूइंग बैंक जो है वो अनकंडीशनल एंड irrevocable assurance देगा कि वो पेमेंट करेगा ऑन इन्वोकेशन ऑफ guarantee. अगर guarantee का इन्वोकेशन होता है तो इशूइंग bank पेमेंट करेगा। तो ये चीज़ें थी साथियों, Deferred Payment Guarantee इतनी ही होती है। और वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा हमारे बैंकर साथियों के साथ शेयर करें जो JAIIB का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। तो साथियों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.